नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. आज मैं बात करूंगा तो बात करूंगा Kangana Ranaut, Rhea Chakraborty और Sushant Singh Rajput के देहांत की। क्या वो मर्डर था या क्या वो सुसाइड थी? खैर, मैं इस पे बात नहीं करूंगा। मुझे बात तो करनी चाहिए थी इकोनॉमी में जो बड़े बड़े इश्यूज हमारे सामने हैं, चाहे वो बेरोजगारी की इशू हो, चाहे वो रिसेशन हो, रिसेशन यानी आर्थिक मंदी, आप जानते हैं जीडीपी हमारी 24% गिर गई है, चाहे चाइना और भारत के बीच में जो तनातनी चल रही है बॉर्डर पर, उस पर बात करूं, चाहे मैं कोविड नाइन्टीन का क्या हाल हो रहा है इकोनॉमी पर उस पर बात करूं, या निजीकरण जो हो रहा है धीरे धीरे हमारे देश में उसकी बात करूं। लेकिन मैं इन चीज़ों पे बात नहीं कर रहा हूं क्योंकि मीडिया भी इस पे बात ही नहीं करती है और आप लोग इंटरेस्टेड ही नहीं हैं। नहीं तो आप देखते ना, आप बोलते कि मीडिया को भी कि आप इस पे बात कीजिए। गोदी मीडिया आपको क्या दिखा रही है? गोदी मीडिया आपको वही Kangana Ranaut, Rhea Chakraborty और Sushant Singh Rajput दिखा रही है और इसी से गोदी मीडिया को अच्छा खासा रेटिंग मिल रहा है। यही है रेटिंग का खेल, क्योंकि आप देख रहे हैं। आप क्यों देख रहे हैं इसका तो मैं हिसाब नहीं लगा सकता, लेकिन गोदी मीडिया दिखा क्यों रही है इसका हिसाब आज के इस एपिसोड में जरूर लगाऊंगा। तो ये जो पूरे गोदी मीडिया या मीडिया का रेटिंग का खेल है, जिसके चलते मीडिया का पूरा कारोबार चलता है, टीवी मीडिया का कारोबार चलता है, टीवी न्यूज़ का कारोबार चलता है, उसको समझने के लिए सबसे पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि रेटिंग का सिस्टम क्या होता है। हमारे देश में Broadcast Audience Research Council of India, BARC बोल के कंपनी है, जिसमें जो चैनल हैं उनका जो उनके जो नुमाइंदे हैं सबका एक गठजोड़ है, वहाँ पे सब करके रेटिंग को नापा जाता है। हर घर में एक रेटिंग का मीटर होता है। हर घर मतलब 40 से चवालीस हज़ार इस वक्त रेटिंग मीटर घर हैं पैनल, क्योंकि चालीस हज़ार घरों का ज़रूरत होता है तो 10% ज़्यादा घरों में मीटर रहना पड़ता है। खैर, आप सोच लीजिए कि डेली वीकली रेट पर हर हफ्ते चालीस हज़ार घरों का डेटा उठाती है कि उन घरों में लगभग एक लाख अस्सी हज़ार जो दर्शक हैं उन लोगों ने क्या देखा। हर मिनट इसको देखा जाता है, हर मिनट देखा जाता है, और सिर्फ कितने लोगों ने नहीं, कितनी देर तक देखा। एक मिनट के अंदर एक दर्शक कौन सा चैनल ज़्यादा देर तक देखता है उसी को पूरे मिनट का रेटिंग मिलता है। मतलब अगर आपने कोई भी चैनल 30 सेकंड से ज़्यादा देखा हो एक मिनट में तो पूरा रेटिंग उसी चैनल को तो मिलना है सबसे ज़्यादा। लेकिन आपने चार चार चैनल देख लिए, 20 सेकंड कोई देख लिया, किसी को 12 सेकंड देख लिया, तो कौन से को मिलेगा? जो सबसे ज़्यादा आपने देखा है। अब आप देखिए कि अगर आप पूरे दिन टीवी खोलकर देखते रहे, आप सोए नहीं एक मिनट भी देखते रहे, तो 24 घंटों में कितने मिनट होते हैं? 1440 मिनट आप टीवी देख सकते हैं। यानी कि अगर कहीं पे एक घर में चार लोग हैं, चार व्यूअर हैं, तो आप कह सकते हैं कि टोटल टाइम अगर वो कभी ना सोए दिन में 5760 मिनट वो न्यूज़ देख सकते हैं या कोई भी चैनल देख सकते हैं। तो इसको कहा जाता है पूरा यूनिवर्स। पूरा यूनिवर्स वो चार लोग नहीं है, पूरा यूनिवर्स जो है रेटिंग का ये वो 5760 मिनट है। इसलिए रेटिंग जो होता है वो टाइम होता है, टाइम, व्यूअर नहीं। इसको समझाने के लिए मैं आपको बताता हूँ। जैसे मैंने आपको कहा कि आ, अगर ये चार व्यूअर हैं टोटल और चार चैनल टोटल है, आप सोच लीजिए चार व्यूअर है, चार चैनल है, तब क्या होगा? इसको मैं देख लेता हूं कि चार चैनल, मैंने इनको नाम दिया channel A B C D और हर व्यूअर को एक नंबर दे दिया, व्यूअर नंबर वन टू थ्री फोर। तो व्यूअर नंबर वन, ये नीचे देख लीजिएगा उदाहरण है, ये असल नहीं कह रहा हूं मैं। चैनल ए उसने कभी चलाया नहीं, जीरो मिनट देखा है। चैनल बी पंद्रह मिनट तक देखा है, चैनल सी ग्यारह मिनट तक देखा है और चैनल डी पंद्रह मिनट तक देखा है। टोटल इकतालीस मिनट तक उसने देखा है चैनल। अब व्यूअर नंबर टू आता है, उसने चैनल ए पैंतीस मिनट तक देखा है, चैनल बी दस मिनट तक देखा है, चैनल सी उसे पसंद नहीं, उसने एक मिनट भी नहीं देखा, चैनल डी पंद्रह मिनट तक देखा है और टोटल साठ मिनट तक उसने टीवी देखी है। व्यूअर नंबर तीन, channel A पचास minute, channel B बारह minute, channel C बीस मिनट, चैनल डी पंद्रह मिनट, टोटल टाइम कितना? लगभग नाइन्टी सेवन मिनट्स उन्होंने, सत्तानवे मिनट उन्होंने टीवी देखा है। चैनल ए, अब मैं viewer number four, channel A zero देखा ही नहीं, channel B पंद्रह मिनट, चैनल सी पैंतीस मिनट, चैनल डी पंद्रह मिनट, टोटल पैंसठ मिनट। ये तो मैं व्यूअर के तरफ से देख रहा हूं, है ना, लेकिन रेटिंग व्यूअर के तरफ से तो होता नहीं है। व्यूअर्स के टोटल टाइम हर चैनल पे जोड़ा जाता है और चैनल का रेटिंग देखा जाता है। अब हम देखते हैं कि सभी व्यूअर का अगर हम टोटल टाइम जोड़ लें तो क्या होता है। चैनल ए पे पचासी मिनट, चैनल बी पे बावन मिनट, चैनल सी पे छियासठ मिनट, चैनल डी पर साठ मिनट और टोटल दो सौ तिरसठ मिनट का टोटल टाइम इन चार व्यूअर ने टीवी पर दिया है। अगर मैं टोटल व्यूअर काउंट देख लूं, कितने व्यूअर्स ने चैनल देखा, क्योंकि मैंने बताया कि कुछ व्यूअर्स ने कुछ कुछ चैनल देखा ही नहीं।
चैनल ए के सिर्फ दो व्यूअर थे, चैनल बी के चार व्यूअर थे, चैनल सी में एक व्यूअर ने नहीं देखा तो तीन चैनल व्यूअर थे, और चैनल डी भी सभी चारों ने देखा है। लेकिन मार्केट शेयर देखिए, क्योंकि मार्केट शेयर टाइम का होता है, कुल टाइम एक चैनल पे। चैनल ए के बत्तीस प्रतिशत market share, number one channel, channel B बीस प्रतिशत, चैनल सी पच्चीस प्रतिशत और चैनल डी तेईस प्रतिशत मार्केट शेयर। अब मैं रैंक देख लेता हूं, मैंने आपको मार्केट शेयर बताया। चैनल ए का ए बी सी डी जो हमारे सामने चैनल है, इसको मैं अब रैंक के तौर पे लगा देता हूं। तो ए जिसका बत्तीस प्रतिशत मार्केट शेयर है उसका रैंक, उसका बत्तीस प्रतिशत मार्केट शेयर है, छः का चैनल सी का पच्चीस प्रतिशत मार्केट शेयर है, चैनल डी का तेईस प्रतिशत है और चैनल बी का बीस प्रतिशत है। अब मैंने ए बी सी डी ने चैनल के मार्केट शेयर से इनको खड़ा किया है, तो आप रैंक देख लीजिए वन टू थ्री फोर। ए का नंबर वन रैंक, सी का नंबर टू रैंक, डी का नंबर थ्री रैंक और बी का नंबर फोर। लेकिन व्यूज देखिए, व्यूअर कितने थे? ए जो कि नंबर वन चैनल है उसके सिर्फ दो व्यूअर, ज्यादा देर तक देखा था ना उन्होंने। सी जो नंबर टू है उसके पूरे चार व्यूअर, डी जो कि नंबर थ्री है उसके तीन व्यूअर, लेकिन बी जो कि नंबर चार है लास्ट है उसके भी चार व्यूअर। व्यूअर के तौर पे अगर हम देखें तो बी और सी ज्यादा व्यूअर उनके पास थे, उनको रैंक में ऊपर होना चाहिए था व्यूअर के तौर पे, लेकिन रेटिंग के तौर पर वो पीछे रह गए। क्यों? क्योंकि मैंने कहा था रेटिंग टाइम का हिसाब होता है, टाइम का हिसाब होता है, व्यूअर का हिसाब नहीं होता है, ये आपको समझना चाहिए। इसलिए मैंने कहा कि दो व्यू के साथ नंबर वन चैनल है ए, चैनल ए, और जिसके पास चार व्यूअर हैं, दुगने व्यूअर, लेकिन वो नंबर फोर है रेटिंग्स के तौर पे। अब आप देखिए कि इसका कारण क्या है। आप सोचेंगे कि क्यों ऐसा किया जाता है, क्योंकि रेटिंग चैनल के लिए नहीं होता, रेटिंग एडवर्टाइजर के लिए होता है। एडवर्टाइजर को किसी भी चीज़ बेचने के लिए एडवर्टाइजिंग में कहा जाता है कि कोई भी चीज मैसेज अगर आप कंज्यूमर तक, उपभोक्ता तक पहुंचाना चाहते हैं तो छः सात बार वो मैसेज आपको वहां तक पहुंचाना पड़ेगा। अगर वो उपभोक्ता, इसलिए वो चाहते हैं कि कोई भी ऐड, कोई भी ऐड एक व्यूअर काफी बार देखे। तो आप देखेंगे कि पहले ब्रेक, सेकंड, थर्ड ब्रेक में वही ऐड बार बार आता है, आता है ना, क्योंकि जब भी नया कोई प्रोडक्ट लॉन्च होता है वो चाहते हैं कि आप जितनी बार उसको देखेंगे उतना आपके जहन में वो समा जाएगा, उतना चांस बढ़ता है वो खरीदने का। सिर्फ एक ऐड देकर उनको फायदा नहीं होता है। इसलिए अगर कोई चैनल के पास सौ व्यूअर हैं लेकिन वो सौ व्यूअर सिर्फ एक ब्रेक तक रुकते हैं तो चांस क्या है चैनल का एक बार देखना, क्या उससे बिकेगा प्रोडक्ट? शायद ना बिके। दूसरे चैनल के पास अस्सी व्यूअर है, कम व्यूअर है, लेकिन दो ब्रेक तक रुकते हैं, तो हो सकता है कि व्यूअर जो खरीदने वाले व्यूअर है वो बढ़ जाए। इसलिए एडवर्टाइजर उस चैनल को पैसे देंगे जिसके व्यूअर कम हो सकते हैं, लेकिन वो ज़्यादा देर तक रुके रहें, क्योंकि इसीलिए एडवर्टाइजर चाहते हैं कि टाइम स्पेंट यानी कि कितने देर रुक रहे हैं वो चैनल के लिए उतना ही महत्वपूर्ण होता है, एडवर्टाइजर के लिए उतना ही महत्वपूर्ण होता है जितना टोटल नंबर ऑफ व्यूअर्स, यानी कि टोटल कितने लोग देख रहे हैं। और इसी को चैनल भी देखते हैं कि किस तरीके से व्यूअर भी बढ़ा जाए और अपना टाइम स्पेंड भी बढ़ा जाए, ज़्यादा देर तक व्यूअर को आकर्षित करके रखा जाए। हम मैंने एक शो आपके लिए कुछ दिन पहले किया था, ये पूरा रेटिंग के सिस्टम पे गोदी मीडिया क्यों ऐसा दिखाती है। मैंने आपको बताया था कि एंटरटेनमेंट जो है दुनिया भर में एंटरटेनमेंट चैनल का टोटल जो व्यूअर होता है और टाइम स्पेंड जो जितना देर तक लोग देखते हैं वो ज़्यादा होता है। आप भी देख लीजिए कि एक मूवी आप तीन घंटे तक देख लेते हैं, लेकिन न्यूज़ आप आधे घंटे बाद सोचते हैं कि चैनल चेंज करके कुछ और देख लो। इसलिए वो धक्का मुक्की चिल्लम चिल्ली का गेम होता है ताकि वो आपको एंटरटेनिंग रख लगे, आपको आपके ओपिनियन जितने भी है उसको थोड़ा सा वो दिया जाता है कि ताकि आप थोड़े से जोश में आकर देखते रहें। सिर्फ न्यूज़ देखते दिखाया जाएगा तो आप 10-15 मिनट से ज़्यादा नहीं रुकेंगे, यही सच बात है। खैर लॉकडाउन आया, आप जानते हैं कि लॉकडाउन आया तो उसमें क्या हुआ, लॉकडाउन आते ही कि लोगों को लगा कि एक तो वो घर पे थे, दूसरा है तो टीवी ज़्यादा देख रहे थे और साथ में वो जानना चाहते थे कि कोविड का हो क्या रहा है, लॉकडाउन कितने दिन चलेगा। तो पहले जो मार्च का लास्ट वीक है और अप्रैल के पहले 2-3 वीक में क्या हुआ, टोटल जो रेटिंग है न्यूज़ चैनल्स का, व्यूअरशिप और टाइम, वो धड़ाधड़ बढ़ गया, 2-3 गुना बढ़ गया, यानी कि 200-300% पे पहुंच गया जो पहले था उसके तुलना में, एक साल पहले की तुलना में। लेकिन एक महीना हो गया, धीरे धीरे लोग समझ गए कि भैया लॉकडाउन में तो रहना पड़ेगा, न्यूज़ देखने वाले लोग थोड़े से कम हो गए, कितनी देर तक देखते वो भी कम हो गया। ऊपर था पहले की तुलना में, फिर भी ऊपर था, लेकिन वो 25 से 50% ऊपर, मई जून में 25 से 50% ऊपर था। वो जो शुरू का जो एक बड़ा जंप मिला था वो धीरे धीरे घट गया। अब न्यूज़ चैनल्स का आप देखिए रेटिंग ऊपर गया, जैसे मैंने ये एरो दिखाया, दो एरो है आपके सामने, लेकिन वो नीचे जा रहा है। बड़ा जरूर है, एक बहुत ज़्यादा बड़ा था मार्च अप्रैल में और दूसरा जो मई जून है वो थोड़ा सा घटा हुआ बढ़त है, लेकिन घटा हुआ बढ़त है। इसी बीच जीडीपी देश में रिसेशन था, जीडीपी यानी कि मंदी थी, जीडीपी हमारी लगभग 24% चली गई नीचे। अगर जीडीपी नीचे जाती है तो क्या होता है, एडवर्टाइजिंग कम है, लोग चीज़ें खरीद नहीं रहे हैं, गाड़ी नहीं खरीद रहे हैं, तो क्यों मैं ऐड दूं। तो इसलिए न्यूज़ चैनल्स का जो जो रेवेन्यू है, जो पैसा उनसे उनको एडवर्टाइजर से मिल रहा था वो 25 से 50% घट गया। आप देखिए रेटिंग जो है वो बढ़ा, लेकिन जो रेवेन्यू है, जो पैसा आ रहा था, जो इनकम है, वो घट गया, आय कम हो गया चैनल का। तो चैनल ने सोचा कि भैया अब क्या करें। चैनल को लगा, चैनल के जो मालिक हैं, एडिटर्स हैं, उनको लगा कि कुछ तो करना पड़ेगा ताकि जो व्यूअरशिप है वो बढ़ जाए, ताकि हम जाके एडवर्टाइज़र को कह सके कि देखिए कि हम आपको वही न्यूज़ दे रहे हैं, लेकिन हम आपको आ, सस्ते में दे रहे हैं, वही रेट दे रहे हैं लेकिन सस्ते में दे रहे हैं। पहले आपको हज़ार लोगों तक पहुंचने के लिए हज़ार रुपये देने पड़ते थे, आज आपको हज़ार लोगों तक पहुंचने के लिए सिर्फ आठ सौ रुपये देने पड़ रहे हैं, क्योंकि मेरे पास ज़्यादा व्यूअर हो गए हैं। इसीलिए वो जाकर कह रहे हैं कि रेवेन्यू आपका, आप मुझे वही रेट देते रहिए लेकिन मैं आपको ज़्यादा व्यूअर दे रहा हूँ। पहले शुरू शुरू में तो वो हुआ था, लेकिन धीरे धीरे वो घट गया। अब क्या था, उनको चाहिए था कुछ ऐसा चीज़ जिससे उनका रेटिंग बढ़ सके। इसी बीच आ गया सुशांत सिंह राजपूत के आ, मौत का केस, और इस पे लोगों की दिलचस्पी थी, न्यूज़ व्यूअर की थी ये नहीं है, बाकी लोग जो मूवी देखते हैं, एंटरटेनमेंट देखते हैं, उन लोगों में भी ज़्यादा दिलचस्पी थी, वो जानना चाहते थे इसमें क्या है। तो न्यूज़ चैनल ने वो दिखाना शुरू कर दिया। जब वो दिखाना शुरू कर दिया तो रेटिंग फिर से धड़ाधड़ ऊपर जाने लगी। रेटिंग ऊपर जाने लगी तो उनको लगा कि यही दिखाओ और कुछ मत दिखाओ। अब इसी बीच क्या हुआ कि इसी के चलते बाकी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उनकी कवरेज तो वैसे ही पहले नहीं होती थी, लेकिन अब बिल्कुल बंद हो गई। चैनल एक भी आप देखोगे तो सभी के सब सिर्फ सुशांत सिंह राजपूत केस पे डिबेट करते रहे, और इसी से Republic Bharat जो शायद नंबर पाँच की चैनल थी वो नंबर वन चैनल हो गई पिछले दो हफ्तों से, सिर्फ सुशांत सिंह राजपूत, Rhea Chakraborty और Kangana Ranaut की बात करके और कह के कि हमें जस्टिस चाहिए। उन्होंने पहले से ही तय कर लिया है कि सुशांत सिंह राजपूत को मारा गया है या Rhea Chakraborty ड्रग्स लेती है। आपने देखा हो ड्रग्स दो ड्रग्स दो वाला एंकर का डांस।
ड्रग दो ड्रग दो ड्रग दो ड्रग दो ड्रग दो मुझे ड्रग दो मुझे ड्रग्स दो वो कहती है मुझे ड्रग दो।
न्यूज़ एंकर ऐसे करते हैं, आपने पहले कभी नहीं देखा होगा क्योंकि आप शायद न्यूज़ व्यूअर हैं, आपको लग रहा हो कि ये मैं नहीं देखूंगा, लेकिन जो एंटरटेनमेंट व्यूअर है वो आ गया, देख लेना, तो रेटिंग ऊपर गया है। और अब खबर आ रही है कि न्यूज़ चैनल जाकर एडवर्टाइजर्स को कह रहे हैं कि देखिए हम रेटिंग ज़्यादा ला रहे हैं, आप हमारा पैसा नहीं काट सकते, उतना ही पैसा दीजिए हमें क्योंकि हम आपको ज़्यादा रेटिंग लाकर दे रहे हैं। तो यही है पूरा जो ये न्यूज़ चैनल जो बिल्कुल गड्ढे में गिर गए हैं, न्यूज़ कवरेज जो गड्ढे में गिर गई है, कोई भी असली मुद्दे पे जो न्यूज़ कवरेज नहीं हो रही है, इसका हिसाब उनके इकोनॉमी का हिसाब किताब।